अगर सब कुछ सही था तो उसे जूट बोलने की जरूरत नहीं थी उसने हर कदम पर जूट बोला यहां तक की जन्म स्थान से लेकर उसके असली नाम तक हाँ यह सोनिया गांधी के बारे में है बता दें कि सोनिया गांधी की शादी पूरू पी-म राजीव गांधी से हुई थी उनका कहना था कि वे दोनों एक ही उनिवर्सिटी में पढ़ते थे लेकिन वहाँ सोनिया नाम की कोई स्टूडेंट्स थी ही नहीं यहाँ तक कि उनके असले नाम की भी कोई स्टूडेंट नहीं थी एक रिटायर इंडियन पुलिस सर्वेस ओफिसर मलाय कृष्ण धर के द्वारा लिखित किताब ओपन सीक्रेट में एक खुलासा हुआ है बता दें कि मलाय कृष्ण धर ने 29 वर्षों तक इंटेलिजन्स ब्यूरो में सेवा दी है उन्होंने इस किताब में लिखा कि इंद्रा सरकार के कैबिनेट मंत्री और दो दर्जन सांसद के जीबी रूस की जासूसी एजिंसी के लिए काम करते थे केजीबी ने इसके लिए मूटी रकम देता था मलाय कृष्ण धर ने उनकी किताब में कुछ जाने माने तथ्य और पबलिक सीक्रेटों को प्रकाशित किया है इस किताब में उन्होंने सोनिया गांधी पर आरोप लगाते हुए कहा है कि सोनिया गांधी एक केजीबी द्वारा भेजी गई जासूस है वर्ष 1985 में रूसी जासूस एजिंसी केजीबी द्वारा दो बिलियन यूएस डोलर यानि कि 94 करोड रुपे राहुल गांधी के स्विस बैंक खाते में जमा किये गए थे जो कि सोनिया गांधी द्वारा मैनेज किया जाता था सिज न्यूज मैगजीन में भी ये दर्शाया गया था कि केजीबी ने सोनिया गांधी जो कि भारतीय राजनेता से विवाहित है उसे इतनी मोटी रकम क्यों दी गई अगर सोनिया गांधी भारत के प्रधानमंत्री बन गई होती तो हमारी राष्ट्रिय सुरक्षा, सेना, वैग्यानिक्ता और टेक्नोलोजी विकास सहीत हमारी व्यापारिक गतिविदिया, रूस, रोम और अन्य मुस्लिम राष्ट्रों के लिए एक तरह से खुले किताब के सा हो जाती, इटालियन माफिया, भारती इंडस्ट्रीज और व्यापार पर अपना दबदबा कायम कर लेता, जिसका प्रणाम बहुत ही खतर राख होता, क्रिशन धर दवारा जुटाए गए कुछ सबूत सोनिया गांधी को रेशिन एजेंट साबित करते हैं, जवाहरलाल नह रूस पर उंगली उठाती है, 1965 में भारत पाकिस्तान युद्ध के बाद शास्त्री जी ने पाकिस्तान के राष्ट्रकती अयूग खान से ताशकेन में मुलाकात की, और नो वोर समझोते पर हस्ताक्षर किये, जिसमें लिखा था कि अब कोई युद्ध नहीं होगा, लेकि राजिय गांधी को केजी बी के कहने पर मारा गया था, ताकि राजिय गांधी भारत के अगले प्रधान मंत्री हो, राजिय गांधी की मृत्यू श्रिलंका के आतम की समूह लिट्टे, जिसे इसाई समूह द्वारा वित्तिय साहता मिलती है, द्वारा खुई थी, बता दें तो बाहरी जासूसी एजिंसियों ने सोनिया गांधी को बढ़ावा देने के लिए पर्दे के पीछे से काम किया सोनिया की लिडर्शिप के लिए समभावित खत्रों को एक-एक करके शांदार तरीके से धुर्गटनाओं को टाकरतिक रूप देकर हटा दिया गया जो कि KGB की विशेषता है कैथोलिक्स रविवार को विशेष मानते हैं और सूनिया गांधी के सभी खत्रों को रविवार को इक खत्म कर दिया गया रजेश पाइलेट की रोड एक्सिडेंट में रविवार को मौत हो गई जितेंदर प्रसाद रविवार को brain hemorrits से मारे गए माधा और रविवार के ये दिन plane crash में मारे गए कमलनाथ जो की कॉंग्रेस के बड़े नेता थे वो भी plane crash में बाल बाल बचे थे ये वो तमाम बाते हैं जो सूनिया गांदी को सवालों के घेरे में खड़ा करती है